एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे ही होंगे। तो आज फिर लेकर आ गई हूँ kitchen के ऐसे hacks एंड टिप्स जो यूज़फुल भी हैं, साथ ही आपके पैसे और समय दोनों को बचाएँगे। तो बिना किसी देर के चलिए टिप्स नंबर वन स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, फर्स्ट टिप मैं स्टार्ट कर रही हूँ इस तरीके का जो पेन किलर होता है ना, और वो ले रही हूँ। तो एक पेन किलर था मेरे पास, तो वो मैंने लिया है और एक कटोरी में मैंने इसको इस तरीके से डाल दिया है। एक स्पून की हेल्प से ना मैं इसका पाउडर बनाकर रेडी कर लूँगी और इसका एक बेस्ट टिप मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा काम आएगा। अगर आप मेरे वीडियोस को पहली बार वॉच कर रहे हैं और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो के पसंद आने पर लाइक के बटन पर क्लिक भी ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए, अच्छी तरीके से मैंने इसका पाउडर बनाकर रेडी कर लिया है। बस हल्का सा आपको करना होता है और ये आसानी से पाउडर रेडी हो जाता है। और देखिए, यहाँ पे मैंने ना कूलिंग वाला ऑयल लिया है। जो भी आप कूलिंग ऑयल अपने सरों के लिए इस्तेमाल करते हैं ना बालों के लिए, तो वो यहाँ पर ले सकते हैं। तो यहाँ पर लिया है मैंने, तकरीबन क्वार्टर टेबल स्पून के करीब लिया है। इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है और इसका एक पेस्ट बनाकर हम रेडी कर लेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, ये ऐसा तैयार हुआ है जैसे कि कोई भी मलहम वगैरह जैसा होता है ना, वैसा ये बनकर रेडी हुआ है। देखिए, अगर कभी ऐसा होता है कि आपके हाथ पैरों में या कहीं मोच आ जाती है तो वो बंद चोट होती है जिसके कारण बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। तो आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके से मलहम बनाकर और जहाँ पर भी आपको मोच वगैरह लगी है उस हिस्से पे आप इसको लगा सकते हैं। आप देखेंगे इससे आपको तुरंत एकदम रिलीफ मिल जाएगा। थोड़ी देर लगाकर छोड़ेंगे, अगर मोच का निशान पड़ गया है नीला या काला तरीके का, तो अगर तुरंत आप इसको लगाएंगे तो वो निशान आपके जो है नहीं पड़ेगा। एकदम बेस्ट आइडिया है, ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा। जब एक बार आप इसको देखेंगे तभी इसका रिज़ल्ट आपको पता चलेगा। बेस्ट आइडिया है, आई होप आपको ज़रूर पसंद आया होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए, नींबू जब भी हम यूज़ करते हैं तो उसके छिलके को फेंक देते हैं। तो छिलके को फेंकने के बजाय इसका एक बेस्ट यूज़ शेयर करने वाली हूँ। सीज़र की हेल्प से छोटे छोटे से टुकड़ों में आपको इसको काट लेना है, ठीक है। तो आसानी से हम इसको काट लेंगे। आप देखेंगे नींबू के जो छिलके होते हैं ना, उसमें भी एक बहुत अच्छी सी खुशबू आती है जब तक वो फ्रेश रहते हैं, यानी जब तक वो ताज़े छिलके होते हैं। अगर बासी हो जाते हैं तो वो सूख जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं। लेकिन जब वो नरम रहे, ताज़े रहें और आपने उसका रस निकाल लिया है तो छिलके फेंकने के बजाय इस तरीके से काट लीजिए। अब आपको क्या करना है, मिक्सी का जार ले लेना है। मिक्सी के जार में इस तरीके से ऐड कर देना है। साथ ही हम यहाँ पर नमक ऐड करने वाले हैं। बहुत से लोग सोडा का यूज़ करना बताते हैं, लेकिन ये एक यूज़लेस है। ठीक है तो आप इस तरीके से नमक भी यूज़ कर सकते हैं। अब आप क्या कीजिए, इसको थोड़ा सा घुमा दीजिए मिक्सी में तो इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आएगी। अगर किसी भी तरीके की बैड स्मेल आ रही हो तो वो इससे आउट हो जाती है, या आप इस तरीके से इसको रख के थोड़ा सा अपने हाथों से हिला भी देंगे तब भी खुशबू आने लगेगी। किसी तरीके का कोई स्टेन या दाग लगा होगा वो भी इससे हट जाएगा। आप जब भी मसाले वगैरह तैयार करते हैं उसके बाद अगर आप कोई जूस या पेस्ट तैयार कर रहे हैं तो इस तरीके से वॉश करके और फिर कर सकते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए एक बर्तन में मैं नमक ले रही हूँ, तकरीबन क्वार्टर टेबल स्पून के करीब मैंने यहाँ पर नमक लिया है। कुकिंग ऑयल ले रही हूँ, जो भी ऑयल यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं। दोनों चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करके जो भगोना है इसमें अच्छी तरीके से आपको फैला लेना है। ऐसा हमने क्यों किया है, ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग है, आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा। तो अच्छे तरीके से लगा दिया है। अब मैं आटा ले रही हूँ, तो दो कप यहाँ पर मैं गेहूँ का आटा ले रही हूँ। देखिए आप जब भी आटे का डो वगैरह तैयार करते हैं इस तरीके से नमक और ऑयल को पहले से ग्रीस कर देते हैं तो आपका जो आटा होता है वो आपके बर्तन में चिपकता नहीं है। साथ ही अगर आपके हाथों में किसी तरीके की कोई चोट वगैरह लग गई है तो आप इस तरीके से इसमें अब थोड़ा सा पानी ऐड ऐड कर दीजिए। थोड़ा थोड़ा सा पानी आपको ऐड करना है और देखिए इसकी हेल्प से आप इसको अच्छे तरीके से आटे को पानी के साथ में मिक्स कर सकते हैं। अगर हाथों में चोट लग गई है या हाथ बिल्कुल भी आप आटे में नहीं लगाना चाहते हैं, थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के आपको इस तरीके से आटे को आप गूंथ सकते हैं बिना किसी तामझाम के, बिना हाथ लगाए आसानी से आप आटा तैयार कर सकते हैं। आप देखेंगे इसकी हेल्प से कितनी आसानी से आटा पानी के साथ में मिक्स हो गया है और इसका डो बनकर रेडी हो चुका है। और जो हमारा आटा है, ये हमारा जो बर्तन है इस पर किसी भी तरीके से नहीं लगा हुआ है। आसानी से आप इसमें से देखिए आटे को अलग भी कर सकते हैं, इजीली ये अलग हो जाता है। बेहतर होगा थोड़ा सा ऑयल आप इस पर भी लगा लें। आप देख सकते हैं, आप थोड़ा सा इस पर इस तरीके से आप हाथ लगा लीजिए, आपके आप देखेंगे बहुत आसानी से आटे का डो बनकर रेडी हो जाएगा। तो ये एक बेस्ट तरीका है, आटे का डो आप इस तरीके से तैयार कर सकते हैं बिना किसी तामझाम के। आई होप ये टिप भी आपको ज़रूर से पसंद आई होगी। अब वीडियो पसंद आने पर प्लीज़ लाइक के बटन पर क्लिक ज़रूर से कर दीजिएगा, क्योंकि आप हमेशा से भूल जाते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, उसके लिए मैं यहाँ पर नींबू का यूज़ कर रही हूँ। तो तकरीबन आधे से भी थोड़ा सा कम मैं यहाँ पर नींबू ले रही हूँ।
अब हम इस पर ऐड करने वाले हैं नमक, ठीक है। थोड़ा सा नमक आपको ऐड करना है, चाहे तो यहाँ पर आप सोडा भी यूज़ कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस है, लेकिन मैंने नमक लिया है। और अब मैं क्या करूँगी, देखिए जो भी टॉयलेट क्लीनर होता है आप यूज़ करते हैं वो इस तरीके से इसके ऊपर आप डाल दीजिए। अब आप क्या कर सकते हैं, आपका जो kitchen का वाइपर होता है ये बहुत जल्दी गंदा और काला हो जाता है, तो हफ्ते में एक बार आप अगर इस तरीके से आप इसको वॉश करेंगे तो ये बहुत अच्छी तरीके से क्लीन हो जाएगा। देखिए मैंने ग्लव्स नहीं यूज़ किए हैं, लेकिन आप ग्लव्स ज़रूर से यूज़ कीजिएगा, नहीं तो आपके हाथों पर किसी भी तरीके का कोई भी एलर्जी हो सकता है। तो इस तरीके से आपका जो वाइपर है उसको आप क्लीन कर सकते हैं, चाहे आपके वो घर का वाइपर हो या kitchen का वाइपर हो, उसे आसानी से क्लीन कर सकते हैं। तो ये थे बेस्ट आइडियाज़ जो मैंने आपके साथ में शेयर किए हैं। I hope आपको ज़रूर से पसंद आए होंगे। वीडियोस पसंद आते हैं तो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में ज़रूर शेयर करें। चैनल पर अगर आप मेरे नए हैं, वीडियो को पहली बार वॉच कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।